हे गाइस हे गाइस आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ कैसे आप अपने Flipkart Axis Bank के क्रेडिट कार्ड के बिल को पे कर सकते हैं और क्या क्या चार्जेस है इसके और किस तरीके से बिल पेमेंट होता है। अगर आपने भी new Flipkart Axis bank credit card apply किया और अप्रूव हो चुका है और आपको मिल चुका है और आपको नहीं पता है कि कैसे बिल पेमेंट करना है, तो गाइस अगर आपने ये जो क्रेडिट कार्ड को अप्लाई किया था, ये आपने स्टार्टिंग ऑफ मंथ किया था, मान लीजिए पाँच तारीख को आपने अप्लाई किया था फरवरी में, पाँच तारीख को अगर आपने अप्लाई किया है कार्ड को, देन आपने आपके कार्ड को डिलीवर होने में, इसको आपके घर तक आने में दस तारीख तक का समय लग गया। दस तारीख को कार्ड आया आपका, आपने उसमें से कुछ अमाउंट स्पेंड करा, तो आप कंफ्यूज होंगे कि आपका जो ये बिल जो है वो इसी पंद्रह को जनरेट होगा या नेक्स्ट वाले पंद्रह को जनरेट होगा। तो जैसा कि गाइस मैंने एक्सिस बैंक के कस्टमर केयर से बात किया था, तो चार पांच बार बात करने के बाद मेरे को मतलब कि समझ आया, क्योंकि जो वो इन्फॉर्मेशन दे रहे थे वो सही इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं कर पा रहे थे। उनके कुछ एजेंट्स थे जो कि कलीग्स थे, वो ठीक से इन्फॉर्म नहीं कर पा रहे थे कि किस तरीके से बिल पेमेंट करना है और कब आपका बिल जनरेट होगा। तो गाइस काफ़ी रिसर्च करने के बाद मेरे को प्रॉपर जानकारी मिल पाई है कैसे आपको बिल पेमेंट करना है और आपका कैसे बिल जनरेट होता है। तो गाइस बताना चाहूँगा कि अगर आपने फरवरी के मंथ में या फिर कोई सा भी मंथ ले सकते हैं ए टू जेड, आपने किसी भी मंथ में क्रेडिट कार्ड को अप्लाई किया, क्रेडिट कार्ड को आपने अप्लाई किया, आपका क्रेडिट कार्ड जो अप्लाई हो गया, अप्रूव हो गया, पाँच तारीख, छः तारीख, सात तारीख कभी भी अप्लाई हो गया, अप्रूव हो गया, देन आपको कार्ड डिलीवर के लिए मैसेज आ गया कि आपका कार्ड डिलीवर हो जाएगा कुछ दिनों के अंदर। वो कार्ड डिलीवर हो गया आपके पास, मान लीजिए सपोज़ करिए कार्ड आपको बारह से तेरह तारीख के बीच में मिल गया। तो जो गाइस इसका Billings Cycle है वो कस्टमर केयर के तरफ से जो बताया जाता है वो पंद्रह तारीख है, मतलब हर मंथ की पंद्रह तारीख को इसका बिल जनरेट होता है, ठीक है। बट एप्लीकेशन में, फ्लिपकार्ट के एप्लीकेशन में सोलह तारीख शो होता है। तो हम कस्टमर केयर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं कि हमें जो बिल पेमेंट करना है वो हर पंद्रह तारीख के हमारा बिल जनरेट हो जाएगा। उसके बाद हमें चार तारीख को बिल पे करना है, क्योंकि कभी-कभी अमाउंट रिफ्लेक्ट होने में तीन दिन का समय लग जाता है, तो इसलिए हमें चार तारीख तक अपना बिल पे करना ही करना है। क्योंकि बाई चांस अगर कोई सर्वर इशू हो गया और आपका बिल अपडेट नहीं हुआ तो आपको काफ़ी बहुत ज़्यादा मतलब चार्जेस देने पड़ सकते हैं। मान लीजिए आपने वन थाउजेंड रुपीज़ निकाला इस कार्ड के थ्रू, तो आपको जो चार्जेस है वो आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ प्लस नब्बे रुपये जी एस टी, मतलब पाँच सौ नब्बे रुपये चार्जेस देना पड़ेगा, प्लस थ्री पॉइंट कुछ आपको इंटरेस्ट देना पड़ता है पर मंथ का। तो गाइस ये चार्जेस होंगे आपके हज़ार रुपये का अगर आपने अमाउंट निकाला है, और अगर पाँच हज़ार तक हो जाता है तो आपको मतलब सेवन हंड्रेड रुपीज़ के करीब आपको ये अमाउंट पे करना पड़ता है चार्जेस के रूप में और इंटरेस्ट अलग से। और दस हज़ार तक होता है तो आपको एक हज़ार देना पड़ता है। एक हज़ार से ज़्यादा नहीं है, एक हज़ार ही देना पड़ता है। इसमें आपका जीएसटी भी इंक्लूड होगा, अठारह परसेंट जी भी आपको देना पड़ेगा इसके साथ। ठीक है गाइस, इतना आपको चार्जेस देना पड़ता है इस कार्ड का अगर बिल आप लेट कर देते हैं तो। इसलिए आप याद रखिए चार तारीख से पहले ही पे कर दीजिए। जैसे ही आपका मान लीजिए आपका मंथ एंड हुआ, आपका पंद्रह तारीख को बिल जनरेट हो गया, अब पंद्रह तारीख का बिल जनरेट हुआ, अब आपका महीना मान लीजिए तीस तारीख का है तो आप तीस तारीख को ही बिल पे कर दीजिए। दो चार दिनों का समय का वेट मत करिए। बाई चांस कोई सर्वर इशू हो गया और आपका पेमेंट अटक गया तो बैंक वाले नहीं मानने की कि कोई सर्वर इशू हुआ था, इस कारण से हम आपको माफ़ कर देंगे, वो आपके ऊपर चार्ज लगाएंगे ही और आपको वो पे करना पड़ेगा। नहीं करेंगे तो सिविल डाउन होगा और भी काफ़ी इशू हो सकता है आपको। ठीक है, तो ये होगा इसके चार्जेस और बिल पेमेंट करने का। और बाकी बात रही तो आप अपने टाइम से भी, मतलब टाइम से पहले भी बिल पे कर सकते हैं। ये आपको एक्सिस बैंक के एप्लीकेशन में ये ऑप्शन नहीं मिलेगा, तो आप क्रेड एप्लीकेशन के थ्रू जो बिल पेमेंट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से आप कोई भी बिल पेमेंट करते हैं तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा कैशबैक भी मिल जाता है, प्लस इंस्टेंट आपका जो अपडेट भी हो जाता है आपके एप्लीकेशन में। तो जैसे कि मैं आपको एक बार चेक करके दिखा देता हूँ, मैंने अभी हंड्रेड रुपीज़ का बिल पे करा है, मैंने तीन चार बार मतलब छोटा छोटा अमाउंट करके बिल पे कर दिया। देख सकते हैं मेरा जो यहाँ पर जो मैंने अमाउंट यूज़ किया वो अठारह सौ सात रुपये यूज़ किया है, जिसमें से मैंने जो एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी रुपये के करीब पे कर दिया, जिसमें कि मतलब मेरे को क्रेड एप्लीकेशन से कुछ कैशबैक भी मिला था, वो मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। देख सकते हैं आप यहाँ पर, यहाँ पे ज्वाइनिंग फ़ीस और मेरा जीएसटी लगा था पाँच सौ नब्बे रुपये लगा था। मैंने जब क्रेड एप्लीकेशन में जब लॉगिन करा तो मेरे, मैंने वहाँ से जब एक रुपये या दो तीन रुपये की जो पेमेंट करी थी तो इसके अंदर मेरे को तीन रुपये का कैशबैक, एक रुपये का पेमेंट करा था मैंने, एक रुपये ये भी ऐड हो गया। प्लस फिर इसके बाद मैंने दस रुपये का जब पेमेंट करा तो मेरे को फिफ्टी सिक्स रुपीज़ का कैशबैक मिला उसके अंदर। तो ये सारे अमाउंट यहाँ पर ऐड हो गए। इसके बाद मैंने यहाँ से कंट्री डिलाइट, जियो, जियो पे में और ओयो रूम्स में मतलब मैंने स्पेंड किया, तो कुछ इतना अमाउंट मैंने स्पेंड किया, ग्यारह तेरह तेरह तारीख को ये अमाउंट स्पेंड किया मैंने यहाँ से। देन मैंने आज की डेट पे सत्रह तारीख को मैंने जो ये अमाउंट हंड्रेड रुपीज़ पे किया, जो कि मैंने जैसे ही पे किया है वो इंस्टेंट ही आपके जो यहाँ पे फ्लिपकार्ट के जो यहाँ पे आपको क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन मिलता है यहाँ पे रिफ्लेक्ट कर गया। तो काफ़ी फास्ट है क्रेडिट एप्लीकेशन से अगर आप बिल पे करते हैं तो काफ़ी जल्दी पे हो जाता है आपका बिल, आपको कोई भी इशू नहीं आता है। तो आप, आपके पास अगर पैसे हैं तो आप समय से पहले ही भी बिल पे कर सकते हैं, जिससे कि आपको कोई लेट पेनल्टी फ़ीस नहीं लगेगी। और जो मेरा बिल जनरेट होगा ये नेक्स्ट वाले पंद्रह को होगा, पंद्रह मार्च को। बट अगर आपने कार्ड लिया होगा तो आपके में पहले शो करेगा, फरवरी के मंथ में लिया तो आपके में फरवरी का ही सोलह तारीख शो करने लग जाएगा। तो आप सोचेंगे कि मेरा सोलह तारीख को ही बिल जनरेट होगा, बट ऐसा कुछ नहीं है गाइस। आपको जो इस मंथ में माफ़ किया जाता है, आपका जो बिल जनरेट होगा वो नेक्स्ट वाले मंथ में ही होगा, सोलह तारीख को या पंद्रह तारीख को जनरेट हो जाएगा आपका बिल।
और आपके पास मेल पर एसएमएस आ जाएगा उसका कि बिल जनरेट हो चुका है, आपको इतना समय दिया जा रहा है इस बिल को पे करने के लिए, तो आपको उस समय के अनुसार पेमेंट कर देना है। तो गाइस मेरे मेरे हिसाब से आपको पूरा समझ में आ गया होगा किस तरीके से मतलब आपको ये बिल पे करना है और कैसे मतलब बिल पे करना है समय से और कैसे चार्जेस से बचना है। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं इसी तरीके की वीडियोस देखने के लिए।